अगर आप भी कुछ आसान और tasty recipe ढूंढ रहे हैं तो इस recipe को मिस मत करिएगा, अंत तक ज़रूर देखिएगा। एकदम आसान recipe है, मिनटों में बन जाता है और खाने में इतना टेस्टी है, मैं आपको बता भी नहीं सकती हूँ। तो इसे बना के जब आप खाएंगे तभी आपको मालूम होगा कि ये कितना बढ़िया बनता है। खास करके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। सुबह शाम आप इसे नाश्ते में, चाय में किसी के भी साथ खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया ये recipe बन के तैयार होता है। सिर्फ एक उबले हुए आलू से आप इस नाश्ते को तैयार कर सकते हैं, वो भी पूरे परिवार के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो इसे बनाने के लिए हम लेंगे ब्रेड की पीसेस। तो ये कल की ब्रेड है जो बच गए थे। इस तरह की ब्रेड की पीसेस जो है हमारा अक्सर बचे जाते हैं, तो उसे हम इस तरीके से बहुत बढ़िया इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक ग्लास की सहायता से हमने इसे राउंड शेप में कट कर ली है। तो आपको जिस तरह का भी शेप पसंद है आप ले सकते हैं। मैंने राउंड बनाया है क्योंकि मुझे जो है इसे डोनट का शेप देना है, इसीलिए मैंने इसे राउंड में कट की है। अब इस तरह की एक बोतल की ढक्कन से जो मैं इसकी बीच में इस तरह का होल कर लूँगी, तो ये बढ़िया से हमारा शेप बन के तैयार हो जाता है। तो आपको जितना भी नाश्ता बनाना है उस हिसाब से आपको ब्रेड को कट कर लेनी है। तो ये देखिए मैंने सारा तैयार कर लिया हूँ। और अब हम लेंगे उबले हुए आलू। तो एक बड़े साइज़ का आलू हमने ली है, ये आप देख सकते हैं। और इसे हम जो है इस तरह से फॉक की मदद से अच्छे से मैश कर लेंगे। तो आलू जब भी आप उबालें और इसे मैश करना हो तो आप इसे गर्मा गर्म ही करिएगा। इससे एक तो ये एकदम फटाफट से बहुत ही अच्छे से मैश हो जाता है और दूसरा ये चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं होता है। अगर आप इसे ठंडा करके मैश करते हो ना तो बहुत वक्त लगता है। साथ में जो भाप है ना पानी का वो इसके अंदर रह जाता है, जिसकी वजह से आलू जो है हमारा एकदम चिपचिपा हो जाता है, तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसीलिए इसको आपको गरम-गरम में ही मैश कर लेनी है। तो ये देखिए हमने जो है आलू को बढ़िया से मैश कर ली है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। इसके साथ ही स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब साथ में डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधे छोटे चम्मच, आधे छोटे चम्मच धनिया पाउडर, आधे छोटे चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाला है और आधे छोटे चम्मच चाट मसाला डाल दी है। आप इसकी जगह पे आमचूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम चम्मच से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसे हाथों से भी बढ़िया से मिक्स कर सकते हैं, पर मैं चम्मच से ही अच्छे से इसे मिक्स करके तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए हमने इसे बढ़िया से मिक्स कर लिया है। तो अब जो हमने ब्रेड रेडी करके रखा था उसे लेंगे और ब्रेड के ऊपर हम लगाएंगे टोमेटो केचप। तो अच्छे से इसे हमें लगा लेनी है। अगर आपको हरी चटनी पसंद है तो आप इसकी जगह पे हरी चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों में ही ये खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। और अब जो है आलू को हम इस तरीके से ऊपर बढ़िया से स्टिक कर देंगे। आप आलू को एक लंबा सा रोल बना के भी इसमें डाल सकते हैं, बहुत ही आसानी से हो जाता है, पर मैं हाथों से ही कर लूँगी, इससे भी बहुत बढ़िया से हो जाता है। तो ये देखिए एक डोनट शेप में हमारा जो है ये नाश्ता बन के तैयार हो जाता है।
और अब हम इसी तरीके से जो है सारी ब्रेड की स्लाइसेस को तैयार करके हम पहले रख लेंगे। ऐसा करने से काम जो है हमारा एकदम इजी हो जाता है। तो ये देखिए हमने पहले ही सारा तैयार कर लिया है। और अब एक कटोरी में हम लेंगे एक कप मैदा। तो मैदा की जो क्वांटिटी है वो आप अपनी नाश्ते के हिसाब से लेना है। और एक सूखे लाल मिर्च को मैंने बड़े टुकड़ों में काट करके डाल दिया है। आधी छोटी चम्मच हमने कलौंजी और एक चम्मच हमने सफ़ेद तिल डाल दी है। साथ में थोड़ी सी नमक और थोड़ी सी हमने food कलर ऐड किया है। Food कलर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल ना डालें। आप चाहे तो थोड़ी सी हल्दी डाल सकते हैं या फिर बिना हल्दी के भी इसको आप इस बना सकते हैं। तो थोड़ा सा पानी डाल के हमें पहले इसका पेस्ट तैयार कर लेनी है। अगर आप इकट्ठे एकदम से ज़्यादा पानी डाल देंगे तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगे और फिर उसे सिमटने में आपको काफ़ी वक्त लग जाता है। इसीलिए कम पानी में इसका पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद आप पानी डाल के इसका जो है घोल इस तरीके का तैयार कर लीजिएगा। ऐसे ही छोटी-छोटी बातें अगर हम ध्यान में रखते हैं तो हमारा काम जो है बहुत ही आसान हो जाता है। तो इस टिप्स को ज़रूर फॉलो करना है, इससे आपका वक्त बचता है, साथ में मेहनत भी कम लगते हैं। तो अब एक एक डोनट को हम इसमें बढ़िया से डिप करेंगे इस तरीके से और इसे हमें गरम ऑयल में फ्राई करनी है। आंच को हमने मीडियम हाई पे कर रखा है। अगर आप लो हीट पे बनाएंगे तो काफ़ी ऑयल जो है ये ब्रेड जो है वो सोक कर लेता है, इसीलिए आपको जो है हाई फ्लेम पे ही इसे फ्राई करनी है। और बहुत ही फटाफट से ये बनके तैयार हो जाता है। आप मेरी कढ़ाई देख सकते हैं, बहुत ही छोटी सी है। अगर आप बड़े कढ़ाई में बनाते हैं तो आप एक साथ आराम से तीन चार बना सकते हैं। तो इसी तरीके से अलट-पलट करते हुए बढ़िया से कलर आने तक हमें इसे फ्राई कर लेनी है। ये snacks खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और बनाना इतना आसान है, ये आप देख ही सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ recipe आपको आज की ज़रूर पसंद आए होंगे। प्लीज़ अगर आपको आज की recipe पसंद आता हो तो एक लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। आपकी एक लाइक के लिए मैं जो है बहुत ज़्यादा मेहनत करती हूँ और जब आप करते नहीं हो तो बहुत ही दुख होता है। तो ये देखिए हमारा जो है प्यारा सा डोनट बन के तैयार है। इस तरीके का नाश्ता जब भी आप किसी के भी सामने रखेंगे ना तो वो बहुत ही चाव से खाएंगे। और आप इसे सॉस चटनी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं, आप इसे चाय के साथ खा सकते हैं, बच्चों की टिफ़िन में दे सकते हैं या कभी भी आपको भूख लगे आप फटाफट से इसे बना के खा सकते हैं। तो इसी तरीके से जो है हमने सारे बना के तैयार कर ली है। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। मेरे घर में मैं ये नाश्ते को जो है हफ्ते में तीन बार तो कम से कम बना ही लेती हूँ, क्योंकि ये बनाना जो इतना आसान है और इसके लिए कोई झंझट भी नहीं है। अगर आप पहली बार भी इसे बनाओगे तो एकदम परफेक्ट बनता है। तो उम्मीद करती हूँ recipe ज़रूर पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको recipe कैसा लगा। तो चलिए इसी के साथ ही आज विदा लेते हैं। Good bye and take care.